Two three. Hey students, इस tutorial में मैं आपको ये बताऊंगा कि assertion reason वाले क्वेश्चंस हम कैसे सॉल्व करते हैं और ये कितने आसान होते हैं। और सबसे बड़ी बात, इनका मैथमेटिक्स सब्जेक्ट के साथ एज सच लेना देना कुछ नहीं होता, ये एक जेनरिक कॉन्सेप्ट है, तो इसको आप किसी भी टॉपिक के ऊपर अप्लाई कर सकते हो। तो मैं एक रियल लाइफ की एग्जांपल लेके, बड़ी सिंपल सी एग्जांपल लेके आपको ये समझाऊंगा कि इन क्वेश्चंस को हमने कैसे सॉल्व करना होता है, उससे कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में बैठ जाएगा। और फिर मैं CBSE की तरफ से जो practice questions अवेलेबल हैं या sample papers में जो क्वेश्चंस अवेलेबल हैं इसी तरह के, मैं उनको भी सॉल्व करूंगा। So let's start. तो सबसे पहले ये एक बड़ी सिंपल सी मैंने एग्जांपल बनाई है जिससे मैं आपको ये समझाना चाहता हूं कि इन क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व करते हैं। अब सबसे पहली बात, ये असर्शन क्या है और रीजन क्या है, इनसे घबराने की कोई जरूरत नहीं है। ये सिंपल दो स्टेटमेंट्स हैं, ठीक है। एक स्टेटमेंट ये है, एक ये है, और हमें ये फाइंड आउट करना है कि अगर ये स्टेटमेंट भी ट्रू हो और ये स्टेटमेंट भी ट्रू हो तो क्या ये इसके ट्रू होने का रीजन है। तो इसलिए इसको हम रीजन बोलते हैं, ठीक है। जैसे ये एग्जांपल देखो, in our country we daily see day and night in 24 hours. तो एक दिन के साइकिल में हमें दिन भी दिखता है और रात भी दिखती है। तो क्या ये स्टेटमेंट ट्रू है? Yes it is true. तो मैं सबसे पहले तो इसको लिख लेता हूं कि ये तो ट्रू है, ठीक है। Second statement, the earth rotates around its own axis. तो अर्थ अपने एक्सिस के अराउंड रोटेट करती है, ये भी क्या है? ये भी ट्रू है। अब क्या दिन और रात बनने का कारण ये है कि अर्थ अपने एक्सिस के अराउंड रोटेट करती है? यस, अर्थ अपने एक्सिस के अराउंड रोटेट करती है, इसी कारण दिन और रात बनते हैं। तो इसका मतलब ये जो स्टेटमेंट है ये इसके सही होने का, पहली स्टेटमेंट के सही होने का करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। तो ए भी true, are भी true and R is the correct explanation of A, so this is the answer, right. तो इस तरीके से हम ये क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। अब अगले केसेस जो हैं वो अगली एग्जांपल्स में आपको पता चल जाएंगे, तो हम उनको भी सॉल्व करते हैं। अच्छा, अब आगे बढ़ने से पहले मैं एक चीज और बता देता हूं, थोड़ा उससे क्वेश्चन अटेम्प्ट करना और आसान हो जाएगा।
इसकी ये जो दो चॉइसेस हैं इनमें ए ट्रू है, आर फॉल्स, ए फॉल्स है, आर ट्रू। तो यानी कि दोनों में से कोई एक अगर फॉल्स हो तो हमें इन्हीं में से आंसर मिल जाएगा। ये जो चॉइसेस हैं इस तरह की रीजनिंग वाली कि R is not correct explanation, R is correct explanation, ये सिर्फ तभी इन पिक्चर आती हैं जब ये दोनों स्टेटमेंट्स ट्रू हों। तो ये बात याद रख लो कि आर करेक्ट एक्सप्लेनेशन है या नहीं है, ये तभी आप इनको तभी कंसिडर करोगे इन ऑप्शंस को अगर ये दोनों ट्रू होंगे। अदरवाइज आपका क्वेश्चन और आसान हो जाएगा, आपको सिर्फ इनके ऊपर फोकस करना है। ये दो चॉइसेस हो सकता है किसी और तरह की भी चॉइस हो, लेकिन तब उसी के ऊपर फोकस करना है, इनके ऊपर फोकस नहीं करना आपने तब, ठीक है। So let's now solve a practice question. अब इसमें पहली स्टेटमेंट है 2 is a prime number. Yes this is true, हमें पता है कि 2 जो है वो प्राइम नंबर होता है, ठीक है। Second statement, the square of an irrational number is always a prime number. So this statement is false. कैसे? जैसे कि 5 इंटू स्क्वायर रूट थ्री, ये एक इरेशनल नंबर है और इसका अगर मैं स्क्वायर कर दूं तो वो कितना हो जाएगा, 25 into 3 which is equal to 75, and 75 is not a prime number. तो ये स्टेटमेंट हो गई फॉल्स। तो अब सीधी सी बात है, ए ट्रू है but R is false, so this is the answer. So third is the answer. Let's solve the next question. अब इस क्वेश्चन में पहली स्टेटमेंट है the origin is the only point equidistant from this and this. So this is wrong. किन्हीं भी दो पॉइंट से बराबर के डिस्टेंस पे होने वाले इनफाइनाइटली मैनी पॉइंट्स होते हैं। जैसे कोई भी दो पॉइंट्स हों, इनसे ये पॉइंट भी बराबर के डिस्टेंस पे है, ये पॉइंट भी बराबर के डिस्टेंस पे है, ये पॉइंट भी बराबर के डिस्टेंस पे है। तो ये बात तो आप कॉमन सेंस लगा लो कि कोई भी दो पॉइंट्स हों उनसे इक्विडिस्टेंट पॉइंट जो है वो इनफाइनाइटली मैनी होते हैं। तो इसका मतलब पहली स्टेटमेंट जो है ये क्या हो गई, फॉल्स। अब देखो इसका आंसर लिखना बड़ा आसान है। पहली चॉइस में ए ट्रू, दूसरी में भी ए ट्रू, तीसरी में भी ए ट्रू, सिर्फ एक ही चॉइस ऐसी बच रही है जहां पे ए जो है वो फॉल्स है। तो ऐसे केसेस में आप सेकंड चॉइस को ना भी चेक करो तो काम चल जाएगा, लेकिन इट इज़ ऑलवेज गुड कि आप ये चेक करो कि सेकंड स्टेटमेंट ट्रू है या नहीं, क्योंकि कई बार एग्जामिनेशन के अंदर मिसप्रिंट भी होती हैं चीज़ें, ठीक है। तो कंफर्म जरूर कर लेना, लेकिन अब ये सेकंड स्टेटमेंट ट्रू है ये आप खुद ही देख लेना, and this is your answer. अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अब इस वाले क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से समझना, इसकी रीजनिंग समझने में थोड़ी दिक्कत आती है, मैं कोशिश करता हूं इसको बड़े डिटेल में समझाने की।
असर्शन है if product of two numbers is this, तो दो नंबर ले लो से ए एंड बी, और इनका प्रोडक्ट हमें गिवन है 5780 and their H C F is 17, और एच सी एफ इन दोनों नंबर्स का हमें गिवन है 17। वो कहता है अगर ये गिवन हो, ये गिवन हो, then their L C M is 340। अब देखो हमें ये पता है कि कोई भी दो नंबर्स हों उनका जो प्रोडक्ट है वो हमेशा product of H C F into L C M होता है, लेकिन ये चीज ट्रू होती है सिर्फ दो नंबर्स के लिए, तीन नंबर्स के लिए नहीं। तो अभी तो खैर हमें दो ही नंबर्स गिवन है, तो प्रोडक्ट है 5780, एच सी एफ है 17 इंटू एल सी एम, तो यहां से जब आप एल सी एम निकालोगे तो वो 340 आ जाएगा। सो इसका मतलब ये जो स्टेटमेंट है दिस स्टेटमेंट इज ट्रू, तो ये पहली स्टेटमेंट हमारी ट्रू हो गई, ठीक है। अब दूसरी statement, H C F is always a factor of L C M, तो एच सी एफ हमेशा एल सी एम का फैक्टर होता है, ये स्टेटमेंट भी ट्रू है, चाहे दो नंबर्स के लिए हो, चाहे तीन नंबर्स के लिए, चाहे चार, चाहे दस, कितने भी नंबर्स का एच सी एफ उनके एल सी एम को हमेशा डिवाइड करता है, यानी कि उनका फैक्टर होता है, ये भी सही है। लेकिन अब क्या इससे मैं ये कंक्लूड कर सकता हूं कि ये जो मैंने स्टेटमेंट यहां लिखी है ये सही है? नो, आई कैन नॉट। ये इसका करेक्ट रीजन नहीं है, क्योंकि एलसीएम का फैक्टर एचसीएफ यानी कि 340 का फैक्टर है 17, ठीक है, एलसीएम 314, एचसीएफ 17, लेकिन 340 का फैक्टर 34 भी है, इसका फैक्टर 10 भी है, इसका फैक्टर 2 भी है, ठीक है, तो इसके तो बहुत सारे फैक्टर्स हैं। तो ये तो कोई लॉजिक नहीं बना ना कि ये इसका फैक्टर है इसीलिए ये स्टेटमेंट जो है ये स्टेटमेंट सही है। ये स्टेटमेंट वैसे सही है अपने आप में, ये स्टेटमेंट अपने आप में सही है, लेकिन ये इसका करेक्ट रीजन नहीं है। तो इसलिए इस केस में ये आएगा कि ए भी सही है, आर भी सही है, लेकिन R is not correct explanation of A, right. So I hope कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया। अब एक क्वेश्चन और है, हम उसको भी सॉल्व कर लेते हैं। अब इस क्वेश्चन में हम एक्चुअली मिड पॉइंट थ्योरम जो है हम उसको अप्लाई करेंगे, उसको यूज करेंगे। अब असर्शन क्या है, if the coordinates of the mid points of the side A B and A C of this triangle are this and this respectively, then B C is equal to 20 units. वो कहता है इस साइड का मिड पॉइंट ये है, इस साइड का मिड पॉइंट ये है, तो अगर ये हमें गिवन हो तो बी सी जो है ये 20 यूनिट्स हो जाएगा, इसका डिस्टेंस 20 यूनिट्स हो जाएगा। अब देखो डी इसका मिड पॉइंट, ई इसका मिड पॉइंट, और हमने मिड पॉइंट थ्योरम से ऑलरेडी प्रूव कर रखा है कि अगर ट्रायंगल की दो साइड्स के मिड पॉइंट्स को हम ज्वाइन करें तो ये जो साइड होती है ये एक तो इसके पैरेलल होती है और दूसरा ये इसका हाफ होती है। तो अगर डी ई बी सी का हाफ है तो यानी कि बी सी जो है वो डी ई का क्या हो जाएगी, डबल हो जाएगी। अब ये आपको कोऑर्डिनेट्स पता है, ये पता है, तो अब आप डिस्टेंस फॉर्मूला लगा के पहले तो डी ई निकालो, तो ये आप खुद करना। तो डी ई जब निकालोगे तो उसकी वैल्यू आ जाएगी 10। तो अगर डी ई की वैल्यू 10 आ गई तो इसका मतलब बी सी की वैल्यू 20 हो जाएगी। तो इसका मतलब ये जो है ये ट्रू है, तो ये स्टेटमेंट आपकी ट्रू हो जाएगी। तो ये आप डिस्टेंस फॉर्मूला निकाल के इसको निकालना, उसका डबल करोगे तो इतना आ जाएगा, ठीक है। अब दूसरी स्टेटमेंट क्या है, वो एक्चुअली मिड पॉइंट थ्योरम ही है। The line joining the midpoints of two sides of a triangle is parallel to the third side and equal to half of it. ये मिड पॉइंट थ्योरम ही है और ये तो ट्रू है ही है, और यही रीजन है इसके ट्रू होने का भी। तो this is a correct explanation of this as well. तो इसका मतलब इसका आंसर ये आ जाएगा कि ए भी ट्रू, आर भी true and R is the correct explanation of A, ठीक है। तो इस तरीके से हम ये क्वेश्चन सॉल्व करते हैं और ये बड़े आसान क्वेश्चंस होते हैं। सो आई होप कि अब एग्जामिनेशन के अंदर इस तरह के क्वेश्चंस को आप बड़े आराम से अटेम्प्ट कर लोगे। So now if you like this tutorial then it's time to share it with your friends and your classmates. So that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.